शराब भट्टी बंद करने की मांग को लेकर वाडवासियों ने सौपा ग्यापन साथ ही कहा कि आगामी दिनों शासन द्वारा कोई भी पहल नहीं की गई तो होगा उग्र प्रदर्शन दुरुक के वाड 49 के हरी वाड में स्थित पोटिया बस्ती में संचाली शराब भट्टी को हटाने वाड पार्शत पुष्पा गुलाव वर्मा सहीद वाडवासियों ने भर सक प्रयास किये मगर शासन की अंदेखी के चलते वाडवासी काफी परशानियों का सामना कर रहे है इस बार भी पार्शत प्रतिरीधी गुलाव वर्मा वाडवासियों ने कहा कि आज दुरुक कलेक्टर के नाम लिखी शिकायत कर आवेदन देकर शंचाली शराब भट्टी को हटाने की मां कर रहे हैं वहीं अगर प्रशासन इस बार भी कोई ठोस कारवाई नहीं करता है तो इस मामले में वे उग्र आंदोलन करने बादी होंगे शरीर का कोई ध्यान ही नहीं दे पार है हम लोग चाहते हैं कि वह भट्टी वहां से हर जाना चाहिए और सब सुरच्छित रहना चाहिए हम लोग यहीं चाहते हैं शराब भट्टी है वह बिलकुल महले के नजदीक है उसके आसपास में बिलकुल 50 मिटर के दूरी में घर है उसके क्या है सराब पीकर लोग वहीं पीते हैं और उसके बाद आकर इदा घुल लढ़ंगा मा करते हैं यहां तक सिसी फोड़ना यह फोड़ना गाली के लोच करन परण जो महलाएं हैं जो साम को काम करने करने घर जाती है उनको आधा घंटा तक वेट करना पड़ता है यह से बहुत परसानी है अब बच्चे भी बीगड़ रहे हैं बहुत पहां पंपे इसकूल बच्चे भी आनी सकते ना जानी सकते साराबभठी को वहां से हटा दिया जाए हैं क्योंकि हम अपने तरब से कारवाही करेंगे करके बोलते हैं अभी भारवर्थ करें करए कर एक ति कि जी टीन, चार बार हो गया अभी तो को यह कारवाही नहीं होताए है तो हम पुरे वाडवासी इस बार भी अगर उनकी मांगों को अंदेखा किया जाएगा तो वे उग्र आंदुलन के लिए बात दे होंगे ग्रैनिसीन निउस के लिए नसीम फारुकी की रिपोर्ट